क्या नाम है आपका?
सेवा देवी।
सीमा देवी।
सेवा देवी।
सेवा।
सेवा देवी।
जी, तो जीवन भर सेवा ही करना करना है।
सेवा ही करते रहेंगे।
जी, पाकिस्तान में किया, अब यहाँ।
पाकिस्तान में भी किया, यहाँ भी सेवा ही करते रहेंगे।
जी, कै साल पहले आई?
दो साल पहले आए।
दो साल पहले हरिद्वार होकर।
दो साल पहले हरिद्वार हो गया।
जी, तो वहाँ पर भी बहुत मुश्किलें थी।
बहुत मुश्किलें झेल के आए, यहाँ भी मुश्किलें झेलनी पड़ रही हैं। अब क्या करें, फिर भी खुश रह रहे हैं, इसलिए जी रहे हैं।
अच्छा
लेकिन केजरीवाल को तो बहुत हमारी दर्द हो रही है, हमारी तरफ से उसको बहुत दुख हो रहा है।
जी। होली इनकी बेरंग हुई, बैसाखी इनकी रूठी है। होली इनकी बेरंग हुई, बैसाखी भी इनकी रूठी है। देखो अपने देश में ही इनकी किस्मत कैसी फूटी है, अपने देश में ही इनकी किस्मत कैसी फूटी है। देखिए अपने ही देश में शरणार्थी बनकर इनको वर्षों वर्ष तक रहना पड़ रहा। एक और कैंप में हम आए हैं, इनकी भी कहानी बताएंगे और कैसे जब आज इन्हें नागरिकता दी जा रही है, जब आज सी ए कानून लागू हो गया तो फिर इन पर सवाल उठाया जा रहा और इसीलिए इनका दर्द फट पड़ता है, इनके मन रो पड़ते हैं। यहाँ पर देखें, ये परिवार है जिन्होंने अपनी खुशियाँ सजा रखी हैं। शाम का पहर हो गया है, रात हो गई है। वही मोटी मोटी रोटियाँ जो कभी पाकिस्तान में बनी थी, पाकिस्तान से ये रोटियों का टुकड़ा मुंह में लेकर और फिर चल पड़े थे हिंदुस्तान भारत कि मेरा देश जो है, मेरी माटी जो है मुझे संभाल लेगी, मेरी माटी मुझे यहाँ रहने का आसरा देगी, मेरी माटी यहाँ पर रहने के लिए मुझे घर बार और वो प्यार देगी। कुछ भी नहीं मिला इन वर्षों में। इन लोगों ने इतनी सारी दुश्वारियां झेली हैं। आज भी चूल्हे पे इनकी ज़िंदगी है, आज भी इनकी ज़िंदगी ऐसे ही काम काज करते हुए बढ़ती है। आज ही भी ये मेहनत मजदूरी करते हैं। और जब सी ए ए लागू हुआ, नागरिकता की बात आई तो कह दिया गया कि नागरिकता इन्हें मिली तो देश में चोरी बढ़ेगी, डकैती बढ़ेगी, देश में दुष्कर्म बढ़ेगा, अराजकता पैदा होगी। अरे इनके लोगों से पूछिए, इनसे मिलकर पूछिए कि इनको कितना बड़ा कष्ट है। एक एक पल आपको खतरा लगेगा और एक एक पल आपको संकट में लगेगा। जी, क्या नाम है आपका?
सेवा देवी।
सीमा देवी।
सेवा देवी।
सेवा।
सेवा देवी।
जी, तो जीवन भर सेवा ही करना करना है।
सेवा ही करते रहेंगे।
जी, पाकिस्तान में किया, अब यहाँ।
पाकिस्तान में भी किया, यहाँ भी सेवा ही करते रहेंगे।
जी, कै साल पहले आई?
दो साल पहले आए।
दो साल पहले हरिद्वार होकर।
दो साल पहले हरिद्वार हो गया।
जी, तो वहाँ पर भी बहुत मुश्किलें थी।
बहुत मुश्किलें झेल के आए, यहाँ भी मुश्किलें झेलनी पड़ रही हैं। अब क्या करें, फिर भी खुश रह रहे हैं।
जी,
ऐसे जंगल में भी खुश हैं हम, क्योंकि हमारी भारत माता है ये, इसलिए जी रहे हैं।
वहाँ से। अच्छा
लेकिन केजरीवाल को तो बहुत हमारी दर्द हो रही है, हमारी तरफ से उसको बहुत दुख हो रहा है।
जी, क्या नाम है गुड़िया तुम्हारा?
जसप्रीत।
जसप्रीत। अच्छा, किस क्लास में पढ़ती हो तुम? पढ़ती नहीं?
यू के जी तक।
यू के जी। अच्छा, अब यहाँ अच्छा लगता है?
हाँ।
तुम तुम्हारा जन्म यहाँ हुआ कि वहाँ?
फरीदाबाद।
फरीदाबाद। यही यही की हो?
हाँ।
अच्छा, तो देखिए छोटी सी बच्ची है लेकिन वो बोल नहीं पा रही है, उसकी आंखें, उसका भाव जो है वो दर्द में लिपटा हुआ है। एक ऐसे ही कैंप में आए हैं, दर्द जानते हैं, ये पूरे मुखिया हैं, यहाँ के प्रधान जी हैं, उनसे बातचीत करते हैं। जी, क्या नाम है?
हरिदास।
हरिदास। देखिए, ये भारत में नहीं रहे, पाकिस्तान में रहे, लेकिन नाम इनका हरिदास, यानी जो हरिदास बांके बिहारी जी को प्रकट करते हैं। आप भारतवर्ष के सभी सनातनियों से मेरा निवेदन है, सभी सनातनियों से कहना है, जो वृंदावन में जाते हैं, जो गोवर्धन में जाते हैं, स्वामी हरिदास जी के उस बाके, उन बांके बिहारी जी का दर्शन करने के लिए लालायित रहते हैं। तो देखिए, यहाँ ढूंढेंगे तो आपको हरिदास मिल जाएंगे, यहाँ खोजेंगे आप तो आपको कोई बांके बिहारी मिल जाएगा, कोई किशन लाल मिल जाएगा, कोई सीताराम मिल जाएगा। इनके पुरखे भारत की संस्कृति से जुड़े हैं, इनके पुरखे सिखों से जुड़े हुए हैं, इनके पुरखे गुरु गोविंद सिंह के उस त्याग और बलिदान से जुड़े हुए हैं जो त्याग और बलिदान देश के लिए किया था। जी हरिदास जी, हरिदास जी ने ही बांके बिहारी जी को प्रकट किया था। वृंदावन कभी गए कि नहीं?
नहीं गए।
नहीं गए। हाँ, इतनी मुश्किलों से झेलते झेलते कैसे वृंदावन जाएंगे?
क्योंकि हमारे हमारी वीज़ा है हरिद्वार की थी, पहले मिलती थी टूरिस्ट यात्रा के लिए, घूमने के लिए या यात्रा के लिए मिलती थी, जैसे अर्थियाँ उतारने के लिए मिलती थी वीज़ा।
यहाँ कब आए? जी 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 जी
बीस दिन की पच्चीस दिन की वीज़ा होती थी हमारी।
जी।
तो वहाँ से पासपोर्ट वीज़ा बनाना पड़ता था वहाँ पे।
हाँ।
तो इसी प्रकार आए हैं, कोई के लीगल नहीं आए हैं, हम पासपोर्ट वीज़ा से आए हैं।
कै साल पहले आए?
दो हज़ार सत्रह से आए हैं हम।
अच्छा, तो लीगल वीजा से नहीं आए तो देश में कहीं घूम भी नहीं सकते ऐसे?
वो तो यहाँ पे दिल्ली पे आगे, दिल्ली में आगे हरिद्वार की वीज़ा थी, यहाँ पे आगे दिल्ली में हम रुक गए।
रुक गए।
यहाँ पे बोल दिया सरकार को हमने, हम जाना नहीं, वापस नहीं जाना चाहते हम।
जी। नहीं जाना चाहते। जी।
वीज़ा के लिए अप्लाई कर दिया, एल टी वी वीज़ा के लिए अप्लाई कर दिया, हम जाना नहीं चाहते, हम यहाँ रहना चाहते हैं।
जी। जी।
क्योंकि यहाँ पे क्यों रहना चाहते हैं, ये हमारा देश है, हिंदुओं का देश है, भारत माता का देश है।
ओ। जी। जी।
वहाँ से छोटे छोटे बच्चे लेके आए हम और बहू बेटियों लेके आए हम।
जी।
किस लिए आए हम?
जी।
एक नागरिकता के लिए नहीं आए हम।
जी।
नागरिकता मोदी दे रही है तो खुश है हम, अच्छी बात है।
जी।
हम कोई के यहाँ पे कोई दंगा फसाद नहीं करने आए हैं। अपना परिवार छूटता है उसी को पता होता है कैसे छूटता है परिवार, कैसा दर्द होता है।
कैसा दर्द होता है।
आज भी परिवार वहाँ पे है, हम कोई बात यहाँ पे जा खुल के नहीं कर सकते हैं क्योंकि पीछे भी डर होता है हमें, पीछे परिवार है हमारे तो यहाँ नागरिकता मिलने से हमें खुशी है, अच्छी बात है।
जी जी। जी,
जो यहाँ के नागरिक है रहने वाले इंडिया भारत में, हमारी वजह से उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। जो हमारे से विरोध कर रहे हैं उनको भी हम कह रहे हैं हमारे से विरोध ना करें तो अच्छा है। फिर हम उनका कोई कुछ ले रहे नहीं है। जैसे केजरीवाल हो गए, अभी केजरीवाल हम छः साल हो गए हैं, किसी को दस साल हो गए हैं, दो हज़ार तेरह से आए हैं, चौदह से आए हैं, बारह से आए हैं, दस से आए हैं।
जी,
आज तक केजरीवाल सरकार के पानी तक पूछने नहीं आया।
नहीं है।
वो भी हिंदू भाई है, उनका ही फर्ज बनता है।
जी जी, जी,
बहू बेटियां लेके आए हैं, ये पाकिस्तान से पीड़ित हिंदू आए हैं, इनको भी पूछा जाए दर्द कैसा होता है, अपना परिवार छोड़ के आए हैं। हम यही कह रहे हैं जिनको हमारी वजह से पीड़ा है, हम वहाँ पे अपनी जगह जमीन सब सब कुछ छोड़ के आए हैं। आप वहाँ चले जाओ, एक साल काट के देख लो तो कैसा देश है वहाँ पे, रहने काबिल है या नहीं है।
जी,
वो तो जाने के बाद उनको पता पड़ जाएगा। उनकी बेटी वहाँ पे होगा, उनकी बहू बेटियाँ होगी, उनकी औरतें होगी वहाँ पे, उनके बच्चे वहाँ पे होंगे। फिर वो माहौल का, वो पाकिस्तान के माहौल का उनको पता पड़ जाएगा कि कैसे हैं वहाँ पे, कैसे दुख भरी कहानी सुन के वो पीड़ित होके सत्तर साल हमने गुजारे हैं। जो हमारी वजह से उनको पीड़ा हो रही है तो वो एक साल हमारा काट के देख लो। हम अपना मकान देते हैं वहाँ पे, पड़े हैं, ज़मीनें हैं, वहाँ पे जाके रहो एक साल दो साल, पता पड़ जाएगा वहाँ पे कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं वहाँ पे। देखिए नागरिकता की बात होगी है, वो अच्छी बात है हमें, पर उनके साथ नागरिकता के साथ हम ये सब बोल रहे हैं मोदी को, मोदी सरकार को, कोई ऐसा पैकेज बनाए हमारे लिए जो अपना बच्चों का भविष्य बन सके, रहने के लिए घर बन सके, या कोई अच्छी पूरा। देखो अभी आप आए हो इस शा, शाम के टाइम में, अभी सात का टाइम हुआ है, आठ का टाइम, अभी से खाना शुरू कर देते हैं हम बनाने के, खा के अभी सो जाएंगे हम, क्योंकि पूरा जंगल है यहाँ पे, कोई ये वो नहीं है।
जी,
हमें भी फिर भी अच्छा लग रहा है, यहाँ जंगल में रहने के लिए नहीं आए हैं या किसी से कोई मदद मांगने नहीं आए हैं, या हमें आटा दे दो या वो दे दो, हम अपनी मेहनत करके खाएंगे।
जी,
जिनको हमारी वजह से पीड़ा है उनसे हम कुछ नहीं मांग रहे हैं, हमें रहने दो, हमारा भी देश है, हमारा भी हिंदू है, हम भी हिंदू हैं।
जी।
और
तो वहाँ पर कितने परिवार रह गए हैं?
वहाँ पे काफ़ी परिवार है। मैं अपने बच्चों को लेके आया हूँ, मैं परिवार।
जी।
अभी चार बहनें वहाँ पे, दो भाई वहाँ पे, चाचा।
जी, फोन वोन से बातचीत होती रहती है।
अभी फोन पे क्या बात होती है, महीने के बाद होगी, पंद्रह दिन के बाद होगी, जब चार महीने के बाद होगी, तो वहाँ भी रोते हैं, यहाँ भी रोते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो कितनी वो दुख भरी कहानी है।
हम्म।
अभी ऐसा भी नहीं है कोई हज़ार पाँच सौ रुपये किराया लेके चले जाएं ट्रेन में या बस में चले जाएंगे, मिल के आ जाएंगे, वो हम इससे मिल लेंगे, वो भी नहीं है वहाँ पे। अभी उनके लिए पासपोर्ट वीज़ा होगा वो तब आएंगे। यहाँ से हमें परमिशन मिलेगी वीज़ा के लिए, फिर हम वहाँ पे जा सकेंगे मिलने के लिए। बहुत बड़ी यहाँ पे पासपोर्ट बनाने की दिक्कत होती है, वीज़ा के लिए दिक्कत होती है, सबके लिए दिक्कत होती है। यहाँ पे बच्चों की पढ़ाई के लिए दिक्कत है। आज तक केजरीवाल ने ये नहीं सोचा कि बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं, बहू बेटियाँ कैसे रह रही है, पानी इनको मिल रहा है, बिजली इनको मिल रही है, खाना मिल रहा है, पता नहीं नहीं मिल रहा है। कभी तो आके पूछा होता हमें, फिर दो शब्द हमारे से डांट लेते तो फिर वे हमें अच्छा लगता। अभी कोई सौदा है नहीं है उनके तरफ से, तो हमारे वजह से क्यों विरोध कर रहे वो।
जिंदगी में मुश्किलें बहुत हैं, दुश्वारियां भी बहुत भारी है, लेकिन अभी जिंदगी की जद्दोजहद में जिंदगी नहीं हारी है, जिंदगी नहीं हारी है। हर दिन इनके सपने टूटते हैं, हर दिन इनकी आंखों में आंसू होते हैं, हर पल ये रोते हैं, हर पल इनका हृदय फट जाता है। आप समझ सकते हो क्या, जैसे बताया ना कि जो लोग बता रहे हैं कि ये लूट हत्या अपराध में शामिल होने वाले लोग हैं, जरा एक घंटे भी पाकिस्तान में रहकर तो देखो, एक घंटे भी वहां पर उनके पांव पर जमीन अपने पांव पर रखकर तो देखो, आपको पता चल जाएगा, आपकी स्थिति पता चल जाएगी, आप किस हालात में वहां पर रह पाओगे।